नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है इंटरमिटेंट ब्लीडिंग, यानी वो ब्लीडिंग जो महीने में पेशेंट को दो बार हो रही है। ये नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं है और इसके लिए ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, क्योंकि अब ब्लीडिंग में आपका ब्लड लॉस बहुत ज़्यादा हो रहा है और इसकी वजह से हीमोग्लोबिन कम जा सकता है एंड एसोसिएटेड डिसऑर्डर्स भी हो सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्टिंग कंडीशन हो जाती है, डेली हाउस होल्ड वर्क नहीं कर पाती है लेडी, और जो स्कूल गोइंग गर्ल्स हैं वो स्कूल भी नहीं जा पाती हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा पेन और वीकनेस आ जाती है। चलिए तो शुरू करते हैं। अगर किसी बच्ची को या किसी फीमेल को बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है और सिम्टम्स जैसे कि पेन है, ब्लड ब्लीडिंग है और टायर्डनेस है, वीकनेस है, वो एकदम से आते हैं और एकदम से चले जाते हैं। जैसे दर्द पेशेंट को लगता है अरे अभी आया और अभी चला गया, और ये फ्रीक्वेंटली रिपीट हो रहा है ऐसे, और पेशेंट को गरम-गरम महसूस होता है, उसे लगता है जैसे हॉट वेपर्स उसकी बॉडी में से निकल रही हैं, डार्क रेड हॉट उसकी स्किन हो जाती है, इवन लोअर एब्डोमेन की स्किन भी डार्क रेड और हॉट हो जाती है। इस केस में बेलाडोना दे सकते हैं। अगर पेशेंट को प्री menstrual सिंड्रोम हो रहा है, इंटरमिटेंट ब्लीडिंग भी है, जैसे आ, उसको ब्लीडिंग अभी पीरियड्स आए, पीरियड्स ख़त्म हुए, तीन दिन बाद फिर उसको प्री menstrual सिम्टम्स आ गए जो पीरियड से पहले आते हैं, और फिर उसे पीरियड्स आ गए, फिर उसे प्री menstrual, ये साइकिल अगर इस तरीके से रिपीट हो रही है और उसकी जो एक्सट्रीमिटीज़ हैं, जो पैर हैं, उनमें बहुत ज़्यादा दर्द है और पैर सूज गए हैं, पफीनेस आ गई है, और ऐसे लगता है कि बॉडी पे, स्पेशली नीचे वाले हिस्से पे, कि अगर दबाएं उसको, अगर ऐसे दबाएं स्किन के हिस्से को, तो ये लगता है उसमें पानी भर गया और पानी के भरने की वजह से उसमें बहुत ज़्यादा स्वेलिंग टाइप पफीनेस हो गई है। तो इस केस में हम बोविस्टा देते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है सिक्लामेन। सिक्लामेन जो है मेनली यूज़ की जाती है रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, अगर कहीं भी इन्फेक्शन हो गया है तो। इसके अलावा ये इंटरमिटेंट ब्लीडिंग की भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। पेशेंट को लेबर लाइक पेन होते हैं, जैसे कि डिलीवरी के वक्त पेन होते हैं, पेशेंट वैसे पेन एक्सपीरियंस करती है। बहुत थिक ब्लड जाता है, थिक इन the sense कि it is not more like liquid, it is thick in texture. और पीरियड्स के बाद ब्रेस्ट में पेशेंट को स्वेलिंग और टेंडरनेस फील होती है, और ये सिम्टम खाली पीरियड्स के बाद नहीं, पीरियड से पहले भी पेशेंट एक्सपीरियंस करती है। अगर वो करवट भी लेती है तो उसकी वो नहीं ले पाती है, बहुत ज़्यादा उसके लिए डिफ़िकल्ट सिचुएशन होती है कि करवट ले, क्योंकि उसकी ब्रेस्ट बहुत ज़्यादा टेंडर है और पेनफुल भी हो जाती हैं। इसके अलावा कई कई बार कुछ पेशेंट में मिल्की सिक्रेशन फ्रॉम निपल्स भी देखा जाता है और साथ ही साथ उसको पीरियड्स दो बार आ रहे हैं तो सिक्लामैन इसके लिए रेमेडी हो सकती है। अगर पीरियड्स डिलेड हैं, डिलेड इन the sense कि पीरियड आ तो रहे हैं तीन महीने बाद, लेकिन फिर वो पंद्रह पंद्रह दिन पर रिपीट हो रहे हैं, अगर पेशेंट की ये हिस्ट्री है और ब्लड जो है बहुत ज़्यादा थिन है और लाइट कलर का है, डार्क रेड ब्लड नहीं है, तो इस केस में हम क्रोटेलस होराइडस देते हैं। नेक्स्ट आती है crocus sativus. Crocus sativus excess bleeding, intermittent तो है लेकिन इसके साथ ही ब्लीडिंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है, इतनी हो गई है कि पेशेंट को वीकनेस आ गई है, वो उठ नहीं पा रहा है, उसे भूख नहीं लग रही है, उसका सारे सिस्टम डिस्टर्ब हो गए हैं उस वजह से। और अगर हम उसकी menstrual ब्लड को देखें तो वो धागे की तरह खींचेगा या स्ट्रिंग्स, जैसे स्ट्रिंग्स रेशे उसकी तरीके से खींचता है और वो लार्ज हो जाता है। पेशेंट जब पैड चेंज करती है तो वो देखती है कि उसमें ब्लड में जो स्ट्रिंग्स हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो इस केस में क्रोकस सटाइवस देते हैं। अगर आपके intermittent bleeding है, पीरियड्स के बीच में दो बार, मतलब पीरियड्स आपको महीने में दो बार आ रहे हैं, यूरिन बर्निंग है और रेक्टम में भी, रेक्टल एरिया में भी इरिटेशन है, मतलब urinary system plus digestive system में आपको डिफिकल्टी हो रही है, burning urine and tenderness in rectum with menses at every 15 days, then Erigron is the best remedy. इस केस में हम एरिग्रॉन दे सकते हैं। लेकिन वही मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करूंगी कि कोई भी मेडिसिन का मेडिकेशन करें तो किसी होम्योपैथ की एडवाइस से ही करें, क्योंकि अगर आप लंबे समय तक या फिर इनकी डोज या ड्यूरेशन आप ज़्यादा ले लेते हैं या कम ले लेते हैं, वो आपको रिजल्ट्स नहीं देगा और कहीं ना कहीं वो आपके लिए हार्मफुल भी हो सकता है। मुझसे कुछ हेल्प चाहिए तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और हमारी वेबसाइट्स homeoblessings डॉट कॉम पर विजिट करें। मेरे साथ बने रहें, स्वस्थ रहें, हंसते खेलते रहें। Thank you, have a nice day.